हलो मेरे दोस्तों, मैं हूँ भावन, Certified Financial Planner और आप देख रहे है Financial Independence दिलाने वाली आपकी मनपसंद चैनल, The Art of Wealth Building Financial Independence हासिल करने के लिए Smart बनना जरूरी है Smart से मेरा मतलब है कि आपके Financial Goals specific, measurable, attainable, realistic और time bound होने चाहिए Specific Goals से मेरा मतलब है अगर मैं पूछूँ आज से 10 साल बाद आपकी Financial Position क्या होगी तो 90% लोग कहेंगे अमीर बनना है, बट ये specific नहीं हुआ अगर आप कहो कि मुझे अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए पैसे चाहिए या retirement के लिए या घर की down payment के लिए पैसे चाहिए ये हुआ specific, am measurable, अब retirement बच्चे की पढ़ाई या घर की down payment ये specific तो हुआ, लेकिन कितना चाहिए होगा, ये समझना भी जरूरी है तो goal को specify करने के साथ साथ, CFP को concern करके कितना चाहिए होगा, ये समझना भी जरूरी है और उस specify किये हुए goal को measure भी करना चाहिए अब goals को measure करने के बाद कौन सा goal पहले attain करना है, ये समझना भी उतना ही जरूरी है for example, home loan pre-pay करना है या बच्चे की higher education के लिए CFP के बताए investment plan को follow करना है ये समझना भी जरूरी है, जो आपको एक professional CFP ही समझा पाएगा कोई free की advice देखे policy बेचने वाला रिष्टेदार या पापा का friend नहीं as CFP पहले opportunity cost, risk appetite, time horizon और बहुत सी चीजे समझेगा और advice देगा ना कि बस एक brochure लेके कोई policy समझा के बेचेगा बस इस अंतर को समझना जरूरी है are realistic, रमन की income है 20,000 रुबीज पर मन्त at the age of 33 और उसका goal है 20 करोड रुबीज अचीव करना by the age of 40 I am sure आप सोच रहे होंगे रमन की खिसक गई है या बड़ी बड़ी बाते वड़ा पाउ खाते types so दोस्तो goals realistic होने भी उतने ही जरूरी है आप कोई goal achieve कर पाओगे या नहीं और कर पाओगे तो कैसे करोगे ये समझना भी बहुत जरूरी है और ये सब चीजे आपको CFP से जाननी चाहिए T time bound गोपाल को घर खरीदना है लेकिन कब ये उसे पता नहीं है अब गोपाल को घर खरीदना है साथ सालों बात और उसे करीब 30 लाग चाहिए होंगे तो यहाँ CFP को प्लानिंग करते वक्त समझ आएगा कि कौन सा investment vehicle यूज करना है गोल short term है या long term है So friends I hope इस वीडियो से आप smart financial goals set करना सीखे अब अपने friends और family को भी smart goals set करना सिखाईए और financial independence का message share कीजिए WhatsApp और Facebook पे And finally thanks for watching